Hello everyone, CTET परीक्षा की तैयारी को ध्यान में रखते हुए मैंने आप लोगों के साथ CTET paper 2 science की एक स्पेशल सीरीज स्टार्ट की थी, एनसीईआरटी स्पेशल सीरीज, जिसमें मैं आप लोगों के साथ क्लास 6 से लेकर क्लास 8 की एनसीईआरटी के इम्पॉर्टेंट की पॉइंट आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। तो चलिए उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हैं। Hello everyone, I am Kajal Dhami and welcome to my channel Pupil Teacher. I hope आप सभी ठीक होंगे। जैसा कि हमें पता है CTET paper 2 में साइंस जो है यहाँ पे 30 नंबर का पूछा जाता है और इन 30 नंबर में से यहाँ पे हमारे 20 नंबर जो है ये कंटेंट के पूछे जाते हैं और जो बचे हुए 10 नंबर हैं यहाँ पे हमसे पैडागॉजी पूछी जाती है। इन वीडियोस के माध्यम से मैं आप लोगों के ये जो 20 नंबर है कंटेंट के, इनमें प्रिपरेशन कराने वाली हूँ। और देखिए, अगर आप CTET पेपर के अंदर साइंस का सिलेबस देखें तो यहाँ पे 7 से 8 अलग-अलग यूनिट में साइंस का जो सिलेबस है वो डिवाइड किया गया है। बट आप यकीन मानिए, अगर हमें साइंस पेपर 2 जो CTET के द्वारा होता है इसमें अगर ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है तो हम लोगों को करना क्या है, हम लोगों को एनसीईआरटी पे ट्रस्ट करना है और क्लास 6 से लेकर क्लास 8 की जो एनसीईआरटी की किताबें हैं उन्हें अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। और इन वीडियोस के माध्यम से मैं क्लास 6 से लेकर क्लास 8 की जो एनसीईआरटी के इम्पॉर्टेंट की पॉइंट है वो आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो चलिए सीधा स्लाइड की तरफ चलते हैं और इन इम्पॉर्टेंट की टर्म को मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन के फॉर्म में नहीं, यहाँ पे पॉइंट्स के फॉर्म में लेके आई हूँ। यहाँ पे पहला पॉइंट हमारे सामने है, red data book contain a record of. ये जो रेड डाटा बुक है ये किस चीज़ का रिकॉर्ड रखता है, हमें पता होना चाहिए। ये एक रिकॉर्ड बुक है जो कि ऐसी प्रजातियां जिनमें लुप्त होने का खतरा है, यानी कि इंडेंजर स्पीसीज होता है, उनके रिकॉर्ड रखे जाते हैं रेड डाटा बुक के अंदर, ताकि हम लोगों को पता चल सके कि कौन सी ऐसी प्रजाति है, कौन सी ऐसी स्पीसीज है जो कि खत्म होने वाली है। अब चलिए अगले पॉइंट को डिस्कस करें। अगला पॉइंट है pulses are good source of. दालें जो है वो अच्छे स्रोत माने जाते हैं किस चीज के, पल्सेस को खाने से हमें प्रोटीन मिलता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि पल्सेस जो है एक अच्छा सोर्स माना जाता है प्रोटीन का। अब चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। यहाँ पे पहला पॉइंट हमारे सामने है कि कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनल है जिसे हम सुसाइडल बैग ऑफ सेल के नाम से जानते हैं, वो है लाइसोसोम। और लाइसोसोम को सुसाइडल बैग ऑफ सेल इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये सेल का डिस्पोजल सिस्टम माना जाता है, यानी कि सेल के अंदर कोई भी जो वेस्ट जनरेट होता है वो ये जो लाइसोसोम है ये पहले उसे डाइजेस्ट कर लेता है और उसके बाद खुद बर्स्ट हो जाता है। इसीलिए इसे एक टाइटल दिया गया है सुसाइडल बैग ऑफ सेल। और अगर हम देखें तो सेल के अंदर पावर हाउस ऑफ सेल किसे बोला जाता है, सेल के अंदर power house of cell mitochondria को बोला जाता है।
अगला पॉइंट है प्लांट्स के अंदर, पौधों के अंदर जो जाइलम होता है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल माना जाता है? यह पानी के परिवहन यानी कि ट्रांसपोर्टेशन ऑफ वाटर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। प्लांट के अंदर जितना भी पानी रूट से डिफरेंट पार्ट ऑफ प्लांट तक जाता है वो जाइलम की मदद से जाता है। और अगर हम देखें फॉइलम की मदद से ट्रांसपोर्टेशन होता है किसका? मिनरल्स और फूड का। अब चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड में पहला पॉइंट हमारे सामने है the digestive organ contain acid. Human body के अंदर कौन सा ऐसा डाइजेस्टिव ऑर्गन होता है जिसके अंदर एसिड पाया जाता है? वो है स्टमक। स्टमक के अंदर एक एसिड पाया जाता है जिसे हम बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, HCl के नाम से जाना जाता है, जो कि स्टमक में एसिडिक मीडियम क्रिएट करता है ताकि हमारे खाने के साथ आने वाले जर्म्स खत्म हो सके। और साथ ही साथ ये एक एंजाइम को एक्टिव करता है जिसका नाम है पेप्सिन, जो कि बाद में प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में मदद करता है। और हमारे स्टमक को एसिड से बचाने के लिए स्टमक के अंदर म्यूकस भी रिलीज होता है जो कि हमारे स्टमक की वॉल को HCl acid से बचाता है। अब चलिए अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट है सोर मिल्क कंटेन, यानी कि जो फटा हुआ दूध होता है, जो खट्टा दूध होता है, उसके अंदर क्या होता है? उसके अंदर लैक्टिक एसिड पाया जाता है, यानी कि लैक्टिक एसिड की मदद से मिल्क सोर हो जाता है। अब चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगली स्लाइड में हमारे सामने कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पूछा गया है कि हमारे ब्लड के अंदर कौन सा मेटल पाया जाता है, हमारे रक्त के अंदर कौन सा धातु पाया जाता है। अब देखिए इसको समझने के लिए थोड़ा सा हम कॉन्सेप्ट पे जाते हैं। हमारे ब्लड के अंदर होते हैं आरबीसी, रेड ब्लड सेल, जिसके अंदर एक पिगमेंट पाया जाता है जिसे हम बोलते हैं हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन को बनाने के लिए एक मेटल का इस्तेमाल होता है जो कि है आयरन। तो इससे हम कह सकते हैं कि हमारे ब्लड के अंदर कौन सा धातु पाया जाता है, हमारे ब्लड के अंदर लोहा पाया जाता है। अब चलिए अगले पॉइंट को डिस्कस करें। अगला पॉइंट है the vitamin that help in blood clotting. Blood को क्लोट करने के लिए, यानी कि कहीं पे अगर रक्त का बहाव ज़्यादा हो तो उसको जमाने के लिए कौन से विटामिन का इस्तेमाल किया जाता है? विटामिन के। अब चलिए अगली स्लाइड की तरफ चलते हैं। पहला पॉइंट है फर्टिलाइजर के अंदर कौन से ऐसे न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं जो कि क्रॉप के लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे तीन अलग-अलग न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं फर्टिलाइजर के अंदर, जो कि है नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम।
और ये जो फर्टिलाइज़र है ये केमिकल कंपाउंड है जो कि फैक्ट्रीज में बनाया जाता है। और अगर हम देखें ह्यूमन मेड फर्टिलाइज़र क्या है, ह्यूमन मेड फर्टिलाइज़र होता है मैन्योर, जिसे हम खाद के नाम से भी जानते हैं, जो कि मेनली काउडंग से बनता है और उसके अंदर कोई भी स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट नहीं होता, उसके अंदर काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट होते हैं जो कि हमारी क्रॉप को अच्छा बनाते हैं। और अगर हम फर्टिलाइज़र की बात करें तो ये हमारी फैक्ट्री में बनते हैं और ये स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट के लिए होते हैं, यानी कि अगर आपको कोई स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट अपने क्रॉप को देना है तब आप फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए अगला पॉइंट हमारे सामने है, the correct sequence of human alimentary canal. जो हमारे मनुष्य का आहार नाल है इसका करेक्ट सीक्वेंस क्या है? ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम की यहाँ पे बात की जा रही है। इसका करेक्ट सीक्वेंस ये है, हम जो भी खाना खाते हैं हम अपनी मुंह की मदद से सबसे पहले हमारी बॉडी के अंदर उस चीज़ को भेजते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे सीक्वेंस में आ जाएगा माउथ, उसके बाद ये खाना जाता है हमारे फूड पाइप से। फूड पाइप को हम ईसोफेगस के नाम से जानते हैं। उसके बाद हमारा खाना पहुंचता है स्टमक में। और अभी हमने एक पॉइंट डिस्कस किया था, स्टमक में एक एसिड रिलीज होता है जो कि है HCl, hydrochloric acid, जो कि एसिडिक मीडियम बनाता है। उसके बाद अगर हम देखें तो खाना फिर जाता है हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में, जहाँ पे फूड का कंप्लीट डाइजेशन होता है। उसके बाद जो खाना बच जाता है, जो वेस्ट बच जाता है और साथ ही साथ जो वाटर होता है वो जाता है लार्ज इंटेस्टाइन में, वहाँ पे वाटर को एब्जॉर्ब किया जाता है और उसके बाद वेस्ट को फर्दर आगे भेज दिया जाता है। तो इस तरीके से हमारा ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल का सीक्वेंस काम करता है। अब चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। अगर आपने इसके पहले वाला पार्ट नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी। यहाँ पे इस पॉइंट में हमें बोला गया है कि मेडिकल प्रॉब्लम के अंदर जो हम अल्ट्रासाउंड इक्विपमेंट का इस्तेमाल करते हैं उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है। उसकी फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा देखी गई है। और अगर हम अपने कानों का जो फ्रीक्वेंसी रेंज देखें वो 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच में होता है। यानी कि ये जो अल्ट्रासोनिक इक्विपमेंट होते हैं ये हमारी फ्रीक्वेंसी रेंज से ज़्यादा रेंज में काम करते हैं। अगला पॉइंट है polio is caused by. Polio किसकी वजह से होता है? पोलियो एक वायरस की वजह से होता है। यहाँ पे आपसे अलग-अलग चीज़ें दे सकते हैं, जैसे बैक्टीरिया दे दें, फंगस दे दें और प्रोटोजोआ दे दें। आपको यहाँ पे पता होना चाहिए पोलियो जो होता है ये एक वायरस की वजह से स्प्रेड होता है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमारे सामने है, अगर हमें टेडपोल्स ग्रो करने हैं पॉन्ड वाटर के अंदर तो कौन सा एलिमेंट पानी के अंदर सफिशिएंट अमाउंट में होना चाहिए? इसके लिए हम लोगों को एक प्रोसेस का भी पता होना चाहिए जो कि है मेटामॉर्फोसिस, जिसमें हम लाइफ हिस्ट्री जानते हैं फ्रॉग की, जिसमें फ्रॉग के एग से लेकर अडल्ट फ्रॉग किस तरीके से बनता है, इस प्रोसेस को हम मेटामॉर्फोसिस के नाम से जानते हैं, जो कि पॉन्ड वाटर के अंदर ही होता है। और इस प्रोसेस को बढ़िया तरीके से होने देने के लिए पानी के अंदर सफिशिएंट अमाउंट में आयोडीन का होना जरूरी है। अगला पॉइंट है, हमारे सर और अपर जॉ के बीच में कौन सा जॉइंट पाया जाता है? ये जॉइंट है फिक्स जॉइंट, जो कि हिलता नहीं है, फिक्स तरीके से हमारे हेड को अपर जॉ में फिक्स करने का यहाँ पे काम करता है। आप हमारे हेड को साइड वाइज घुमा सकते हो, बट यहाँ पे 360 डिग्री इस चीज़ को रोटेट नहीं कर सकते। ये एक तरीके से फिक्स जॉइंट होता है। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस करें। नेक्स्ट पॉइंट है एंट स्टिंग कंटेन एसिड। जो चींटी होती है उनकी डंक में कौन सा एसिड पाया जाता है और यही एसिड मधुमक्खी के डंक में भी पाया जाता है। ये है फॉर्मिक एसिड। आई होप आपको ये वीडियो आज की पसंद आई हो। आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.